बिहार विधानतवाद चुनाओं के बाद अब टिकट बटवाडे का काम थोड़ी दिन में शुरू होने वाला है लेकिन नजारा अभी से अजब वजब देखने को मिला है यह नजारा है पत्ना के राजात ओफिस का यहां लालू यादब जिंदाबाद राबरी देवी सुधा सिंग टिकट की दावेदारी को लेखे अनिशित कालीन अनसन पर बैठ गई है खुद उनके साथ दो लोगार बैठे हुए और यह राजत कारिया लेके अंदर करना जा रहा है यह अपने आप में बड़ा महत्मून है अब आप देखिए किस तरीके से हम इन से बात कर नहीं है कि इनकी ऐसी क्या दावेदारी है कि इनको अनिशित कालीन अनसन करना पड़ा आपको टिक्टो के लिए अनसन चुकरना पर जी हमारी मजबूरी है कि 2015 में पंद्रा में हमारा टिकट शियोर था पक्का था लालू जी काने पर हम आवेदन दिये थे पाटी करेले में टिकट के लिए तेगरा विदांसवास तो हमारी सीट शिट शियोर हो गई थी इनको टिकट ले मिलना है और चुनाप चीन अब सुबह में उठाना है और रात में अचानक नितिजी से घट बंदन थी वह तेगरा का सीट मांगे इस बार अपने लिए इस बार फाइनल नहीं हुआ पटिया इसलिए कि हम पहुंच सक्टमबर को अपलाए कि हैं 15 दिन से पटना बैटे हुए ना तेज़सी जी मिलते हैं ना आवास में यहां अपाटी का या अपना हग चाहती है और इन ही हगो को लिए करके फिलाल यह अनसन बाब एठी है सुधात सिंह इनका करना 2015 में मेरा टिकट करफार्म था चुकि महागडबंदन में निसिस कुमार के साथ कुलाबरेशन हो गया पार्टी का तो हमें टिकट डेम लाइव इस बार 15 दिनों से य नहीं कोई पर पार्टी का बरिष्ट नेता मिला है और यह अपने हग के लिए एक महिला अपने हग के लिए अंसन वा बैठी है करना है कि जब तक पार्टी के बरिष्ट नेता और पार्टी के जो कह सकते हैं कि करता धरता है और जो बिधान सवा में विरूदल के नहीं तर याने टिक टोक के ले करके अभी से मारा मारी के बीच अनसन का भी दौर शुरू हो गया है हमें देखना होगा कि बिहार विधानतवा चुनाओ हमें कैसे कैसे रंग देखाएगा यह तो आने वाला चंद दीन ही बता पाएगा हमें टिकेट के लिए पूर मचींड यह है अभी हम मौदी ते राजम्सारा आले में और यहां दिकेट के लिए में हमारी घृम्सुद के लिधार में हैं देखना किसके अजुन से किल आने पाएगें तो आने ये बढले हैं और झाले बड़ पाले से घटने लड़ को घाले हैं